जय हिंद दोस्तों, ITI EDUCATION HUB में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों, GRSE लिमिटेड की तरफ से बहुत ही बड़ी अपडेट सामने आ रही है। जो बच्चे ITI किए हुए हैं उनके लिए जॉब को लेकर के बहुत ही बड़ी अपडेट सामने आ रही है। कोलकाता की तरफ से इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। तो इस वीडियो में इसके पूरे डिटेल के बारे में जानेंगे कि कब इसके फॉर्म भरने की डेट है, क्या क्वालिफिकेशन मांगा गया है, सैलरी आपको कितनी दी जाएगी। तो आप इस वीडियो तक लास्ट तक जरूर बने रहिएगा। अगर आप वीडियो को बीच में स्किप करते हैं तो आपको इन्फॉर्मेशन जो है नहीं मिल पाएगा, जिससे आपको फॉर्म भरने में हो सकता है दिक्कत हो। तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा और वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। तो आइए देखते हैं क्या कहता है कि जो जैसे जी GRSE लिमिटेड की तरफ से यह नोटिफिकेशन जारी किया गया, मतलब Garden Reach Shipbuilders Engineering Limited की तरफ से इसका नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया। आप यहाँ पर नोटिफिकेशन नंबर इसका आप देख सकते हैं दो हज़ार तेईस ऑब्लिक ज़ीरो टू इसकी तरफ से जारी कर दिया गया। इसमें अगर बात किया जाए क्वालिफिकेशन की, तो इसमें क्वालिफिकेशन और की बात किया जाए और ओपनिंग डेट की बात की जाए तो सबसे पहले आप देख सकते हैं फॉर्म भरने की ओपनिंग जो डेट रखी गई वो बीस जनवरी से रखी गई है 2023 से लेकर के 9 फरवरी 2023 तक, जो कि इसका लास्ट डेट एक दो दिन में ख़त्म होने वाला है। जैसे आज तारीख सात है तो केवल आप 9 तारीख तक इस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल माने जाएंगे। तो जल्द से जल्द जो बच्चे छूट चुके हैं, जो नहीं भरे हैं, इस फॉर्म को भर दें, जो बच्चे ITI कर चुके हैं। तो इसमें पोजीशन की बात करें कौन कौन से पोस्ट के लिए निकाला गया, तो सबसे पहले आप देखें तो पाइप फिटर के लिए है इसमें, उसके बाद कंप्यूटर ऑपरेटर के लिए निकाली गई, उसके बाद अगर आप देखें तो पेंटर के लिए जो है फॉर्म निकाले गए हैं। टोटल पोस्ट की बात करें, नंबर ऑफ पोस्ट की, तो अगर बात करें पोस्ट की तो इसमें जो पाइप फिटर उनके लिए एक सीट के लिए और कंप्यूटर ऑपरेटर उनके लिए दो सीट और जो पेंटर है उनके लिए दो सीट के लिए निकाली गई। टोटल अगर बात किया जाए तो फाइव सीटों के लिए रिक्वायरमेंट जो है जारी किया गया, नोटिफिकेशन जारी किया गया है। वहीं अगर स्टाइपेंड की बात करें तो पर मंथ फर्स्ट ईयर के लिए अगर एक साल जो ट्रेनिंग आपका चलाया जाएगा, इसमें दो साल की ट्रेनिंग आपकी चलेगी, जिसमें पहले साल आपको चौबीस हज़ार पर मंथ दिए जाएंगे और दूसरे साल आपको छब्बीस हज़ार पर मंथ दिए जाएंगे। वहीं अगर बात की जाए कंप्यूटर ऑपरेटर की, तो उसमें भी आपको पहले साल चौबीस हज़ार और दूसरे साल छब्बीस हज़ार आपको दिए जाएंगे, पर मंथ दिए जाएंगे। उसी अनुसार प्रिंटर के लिए भी आपको वही सैलरी दी जाएगी, एक साल चौबीस हज़ार, दूसरे साल जो है छब्बीस हज़ार दिए जाएंगे। अगर फॉर्म भरने की एज की बात करें तो फॉर्म भरने की जो एज रखी गई हुई है चौबीस साल जो है जनरल कैटेगरी के जो बच्चे हैं उनके लिए चौबीस साल एज होना चाहिए, तभी वो फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल माने जाएंगे। उसके बाद अगर बात किया जाए एजुकेशन क्वालिफिकेशन पोस्ट वाइज की और एक्सपीरियंस की, तो सबसे पहले में अगर देखा जाए पाइप फिटर के लिए, तो पाइप फिटर में जो मांगा गया दसवीं आपके पास होना चाहिए। उसके बाद मैट्रिकुलेशन विद ITI जो है तो एनटीसी से होना चाहिए, एनएससी से पाइप फिटर से आप ITI कर चुके हो। एक्सपीरियंस इसमें कुछ भी नहीं मांगा गया है, इसमें एक्सपीरियंस नहीं लिखा है, कोई भी एक्सपीरियंस आपको नहीं लगेगा, किसी भी पोस्ट के लिए कोई भी एक्सपीरियंस नहीं मांगा गया है। वहीं अगर बात किया जाए कंप्यूटर ऑपरेटर की, कंप्यूटर ऑपरेटर की अगर बात करते हैं तो कंप्यूटर ऑपरेटर में देख सकते हैं आप कि आपको टेंथ स्टैंडर्ड होना चाहिए। उसके बाद आपके पास ITI होनी चाहिए, जिस ट्रेड से आपको भरना चाहिए, जैसे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी हो, चाहे डाटाबेस सिस्टम से हो, डेस्कटॉप पब्लिकेशन से हो, ऑपरेटर ट्रेड से हो, तो इसमें जो आप ITI किए हुए हैं तो इस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल माने जाएंगे। वहीं अगर प्रिंटर की बात करें तो प्रिंटर के लिए आप जो ITI पेंटर से होनी चाहिए, पेंटर से आप ITI किए हैं तो इस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल माने जाएंगे।
उसके बाद अगर बात की जाए एज रिलैक्सेशन की, तो एज रिलैक्सेशन में आप देख सकते हैं सबसे पहले जो पीडब्ल्यूडी हैं, उसके बाद जो S C S T P W D हैं, तो सबके लिए अलग अलग साल का जो है छूट आपको जो दिया जाएगा, एज रिलैक्सेशन आपको दिया जाएगा। उसके बाद अगर स्टाइपेंड की बात करें तो जो स्टाइपेंड आपको दिए जाएंगे वो लगभग उन्नीस हज़ार से लेकर उनहत्तर हज़ार के बीच आपको स्टाइपेंड छः सौ पचास रुपये, उनहत्तर हज़ार छः सौ पचास रुपये के बीच आपको स्टाइपेंड दिया जाएगा। वहीं दो साल का जो कि आपका सेमी स्किल ग्रेड पर ही दिया जाएगा। दो साल की आपकी ट्रेनिंग होगी, पहले साल में जो सैलरी होगी इसके बाद अगले साल दूसरे साल होगा तो उसमें कुछ सैलरी आपकी बढ़ा दी जाएगी। वहीं अगर सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो सिलेक्शन प्रोसेस में आपको सीधे सीधे बता दिया गया है कि कैसे आपका सिलेक्शन किया जाएगा। तो सिलेक्शन में आप देख सकते हैं तो method selection will be written test होगा, इसमें आपका अस्सी नंबर के क्वेश्चन आएंगे, अस्सी नंबर का जो आपका होगा, और टोटल आपको प्रैक्टिकली टेस्ट भी कराया जाएगा, जिसमें से आपको प्रैक्टिकली और ट्रेड टेस्ट होगा, तो इसमें आपको बीस नंबर मार्क्स दिए जाएंगे। टोटल अगर बात किया जाए तो हंड्रेड मार्क्स के ही पेपर होंगे, जिसमें से आपको अस्सी नंबर तो रिटन टेस्ट होगा, बाकी बीस नंबर के प्रैक्टिकली आपको कराए जाएंगे। उसके बाद अगर देखा जाए सिलेबस की बात करें तो सिलेबस में आप देख सकते हैं कि क्या क्या सिलेबस मांगा गया है। तो पहला जो पार्ट ए होगा, जो ऑब्जेक्टिव टेस्ट होगा टेंथ स्टैंडर्ड का, जो दसवीं स्टैंडर्ड का होगा, तो उसमें आपको जनरल एप्टीट्यूड होगा, क्वांटिटी एप्टीट्यूड होगा और रीजनिंग होंगे। लगभग आपके सिक्सटीन क्वेश्चन इसमें आपको पूछे जाएंगे, सिलेबस से पूछे जाएंगे। वहीं अगर पार्ट बी में आपको देखा जाए तो आपका जो होगा उसमें एन सी बी टी से जो अब सिलेबस आपका रिलेटेड ट्रेड का होगा, उसी ट्रेड से लगभग सिक्सटी फोर क्वेश्चन आपको पूछे जाएंगे टोटल। तो टोटल अगर क्वेश्चन की संख्या देखें तो अस्सी क्वेश्चन होंगे, जिसमें से आपको दो घंटे का समय दिया, टू आवर्स का आपको समय दिया जाएगा। अस्सी क्वेश्चन में आपको दो घंटे का समय दिया जाएगा। उसके बाद अगर बात किया जाए प्रैक्टिकली टेस्ट की, तो जो आपको प्रैक्टिकल जो जिस ट्रेड से होंगे उसी ट्रेड से आपका प्रैक्टिकली टेस्ट कराया जाएगा, जिसमें से आपको नंबर दिए जाएंगे। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो इसमें कोई भी एप्लीकेशन फ़ी जो है इसमें साफ साफ लिखा गया नॉट एप्लीकेशन फ़ी, कोई भी चार्ज आपको फॉर्म भरने के चार्ज नहीं दिए जाएंगे। जनरल इंस्ट्रक्शन में आपको वही डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए जो आप जिस ट्रेड से ITI किए हुए हैं, चाहे जैसे हाई स्कूल के हैं तो हाई स्कूल का मार्कशीट होना चाहिए, इंटर है तो इंटर का मार्कशीट होना चाहिए, ITI है तो ITI का मार्कशीट, जो डॉक्यूमेंट्स आपको मांगे गए हैं वो डॉक्यूमेंट्स आपके पास होने चाहिए। जनरल इंस्ट्रक्शन के लिए आपके पास वो डॉक्यूमेंट्स होने चाहिए। वहीं अगर बात किया जाए कैसे अप्लाई करना है, हाउ टू अप्लाई, तो अप्लाई करने के लिए एक वेबसाइट दी गई है, यहाँ पर एक वेबसाइट दी गई है W W dot G R S C dot in. तो इस वेबसाइट पर जाकर के आप डायरेक्टली इस फॉर्म को भरने के लिए एलिजिबल हैं, जहाँ पर जाकर फॉर्म को भर सकते हैं और जो जो डॉक्यूमेंट्स मांगे जाएंगे वहाँ पर आप उसको अपलोड कर सकते हैं। उसमें टी ए डी ए का जो नाम भी है सब कुछ आपको मेंशन किया जाए, इस कंपनी के जरिए मेंशन किया जाएगा। अप्लाई के लिए हमने बता दिया जो प्रॉपर्टी है कैसे कैसे आपको अप्लाई करना है। उसके बाद अगर डेट की बात करें तो स्टार्टिंग डेट के बारे में भी हमने आपको फॉर्म किया कि स्टार्टिंग डेट जो आपका रखी गई बीस जनवरी दो हज़ार तेईस से लेकर के नौ फरवरी दो हज़ार तेईस आपकी डेट रखी गई है। वहीं अगर बात किया जाए एग्ज़ाम की तो इसमें कोई भी एग्ज़ाम डेट अनाउंस नहीं किया गया, जैसे अनाउंस किए जाएंगे तो वेबसाइट पे आपको मिल जाएंगे देखने को एग्ज़ाम डेट आ गया है, तो आपको मेल भी कर दिए जाएंगे वेबसाइट में। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा, और वीडियो आपको अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए।